दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ धरती पर रहने वाले कुछ ऐसे अजीबोगरीब bugs जिन्हें देखकर हर कोई चौंक जाएगा, क्योंकि इनके जितना विचित्र जानवर शायद ही कोई आपने देखा होगा। इसलिए वीडियो को अंत तक देखें। अगर आपने मेरा चैनल अभी सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी वाला बटन भी दबा दें ताकि वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो आइए शुरू करते हैं। ओग्रे फेस्ड स्पाइडर। इस मकड़ी को सबसे पहले कार्ल लुडविग कोच ने साल 1850 में खोजा था। इसके पैर अपेक्षाकृत बहुत बड़े और आंखें काफी बड़ी होती हैं। इसे नेट कास्टिंग स्पाइडर भी कहा जाता है। ये फैमिली क्रिबलेट का मेंबर है। फियरफुल अपीयरेंस और अपने मॉन्स्टर लुक के बाद भी ये मनुष्य के लिए खतरनाक नहीं है। इसकी सबसे खास बात यह है कि यह अपने शिकार को अपने जाल में फंसाने के लिए एक अलग तरीका अपनाती है और एक विशेष तरह का जाल बना लेती है। यह इस जाल को अपने अगले पैरों में तब तक फंसाए रखती है जब तक कि कोई जानवर इसके पैरों में आकर जकड़ ना जाए। फिर यह एक जाल को उस एनिमी के ऊपर फेंक देती है जो इसके पैरों के नजदीक आ गया है। इस तरह वह जानवर उस जाल में जकड़ जाता है और यह मकड़ी उसे अपना शिकार बना लेती है और खा जाती है। वहीं इस मकड़ी की बड़ी-बड़ी आंखें इसे रात में देखने के लिए भी इसको अनुकूल बनाती है, जिस कारण रात में भी यह अपने दुश्मन को आसानी से पकड़ सकती है और उससे बच सकती है। टर्टल आंट। अमेरिका में पाई जाने वाली इस चींटी का साइंटिफिक नाम केफालोट्स है और यह संघ आर्थ्रोपोडा का मेंबर है। जंगल में पाए जाने वाली चींटियों की यह प्रजाति अपने अजीब गोलाकार सिर की वजह से जानी जाती है। यह अपने सिर का इस्तेमाल अपने घर के प्रवेश द्वार को बंद करने के लिए करती है ताकि कोई जानवर उसके बिल में ना घुस सके। इससे आपको अंदाजा लग गया होगा कि ये छोटा सा जानवर अपने घर को दुश्मन से बचाने के लिए क्या कुछ नहीं करता। रैप स्पाइडर। यह ऑस्ट्रेलिया में पाई जाती है और venomous होती है, लेकिन इंसानों के लिए यह खतरनाक नहीं होती। अगर आप ध्यान से देखोगे तो आपको कुछ अजीब लग रहा होगा, लेकिन ये एक मकड़ी की प्रजाति है जो अपने शरीर को इतना चपटा कर देती है जिसे पेड़ की टहनी पर देख पाना लगभग नामुमकिन हो जाता है, जो कि इस मकड़ी के लिए वरदान से कम नहीं है, क्योंकि यह अपनी इसी क्षमता की वजह से आसानी से शिकार कर लेती है या फिर अपने दुश्मन जानवर से आसानी से छुप जाती है। इस जीनस में लगभग सत्रह प्रजातियां पाई जाती हैं। मरमेकोसिस्टस मैक्सिकैनस। इन्हें हनी आंट और हनी पोट आंट भी बोला जाता है। हनी चींटियां उत्तरी अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और अफ्रीका में पाई जाती हैं। उत्तरी अमेरिका में जीनस मायरोकेमिस्टस से संबंधित चींटी प्रजातियां निवास करती हैं। ये संघ आर्थ्रोपोडा की फैमिली फॉर्मिसिडी का सदस्य है। ये ज्यादातर कॉलोनी बनाकर रहती हैं जिसमें क्वीन और मेल होते हैं। इन चींटियों की सबसे बड़ी खास बात यह है कि यह अपने शरीर से कई गुना ज्यादा खाने को स्टोर कर सकती हैं। यही वजह है कि कई देशों में लोग इन्हें बड़े चाव से खाते हैं। पिंक फेरी आर्मेडिलोज मध्य अर्जेंटीना में पाए जाने वाले स्तनधारी हैं। ये नॉक्टर्नल होते हैं और बिल बनाकर रहते हैं। ये मेंडोजा प्रांत के दक्षिण में और साथ ही रियो निग्रो के उत्तर और ब्यूनस आयरस के दक्षिण में पाए जाते हैं। ये छोटी श्रेणी के पिंक फेरी आर्मेडिलो के लिए एक अनूठा और महत्वपूर्ण निवास स्थान है। पिंक फेरी आर्मेडिलो प्रजाति का सबसे छोटा और खूबसूरत जीव है, जिसके शरीर के ऊपर एक गुलाबी रंग की ढाल बनी होती है जो इसे शिकारियों से बचाती है। ये आसानी से जमीन में गड्ढा बना लेते हैं और दिन के समय गड्ढे में छिप जाते हैं। रात के समय ये भोजन की तलाश में बाहर निकलते हैं और चींटियों के घर पर हमला कर देते हैं। वर्तमान में इस प्रजाति को विलुप्त होने की कगार वाली लिस्ट में रखा गया है।